भी आप अपना phone रीसेट करते हैं या रिस्टोर करते हैं या phone चेंज करते हैं तो आपके phone में जो कॉन्टैक्ट नंबर होते हैं वो मोस्टली डिलीट हो जाते हैं। अगर आपके पास मेमोरी कार्ड या कुछ नहीं है तो उसको किस तरह से आप सेव कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको सिंपल सा एक ट्रिक बताऊंगा, उसको यूज़ करें phone रीसेट करने से पहले। मेन डाटा आपका कॉन्टैक्ट नंबर ही होता है जो डिलीट होता है। उसके लिए सबसे पहले हम कॉन्टैक्ट के ऊपर जाएंगे। कॉन्टैक्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपने सिलेक्ट ऑल करके आप सारे भी कर सकते हैं, नहीं तो एक एक करके अपने phone के सारे कॉन्टैक्ट नंबर हैं जो आपने सिलेक्ट कर लेने हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपने नीचे यहाँ लेफ्ट कॉर्नर पे शेयर का ऑप्शन है, यहाँ पे शेयर के ऊपर क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आपको जो दूसरे ऑप्शन दिख रहे हैं ये सारे भी कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत लंबी लिस्ट हो जाएगी, आपको इंस्टॉल करने में नए phone में बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है। तो एक सिंपल सा तरीका है, आप उसको gmail पे सिलेक्ट करें। gmail पे सिलेक्ट करने के बाद ये देखिए सिर्फ एक के बी सिर्फ एक के बी का साइज़ बना है इन सारे कॉन्टैक्ट का। तो ठीक है, वहाँ पे आप अपनी ईमेल आईडी पे इसको सेंड कर लें, जो भी आपकी ईमेल आईडी है। ठीक है, जब आप नया phone लेंगे तो उसमें अपनी gmail आईडी इंस्टॉल करें। उसके बाद आपको ये मेल ही ओपन करनी है जिस पे आपने कॉन्टैक्ट भेजे हैं, और ये फाइल जो नीचे अटैच है contacts V F V C F, इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर देना है। जैसे इंस्टॉल करेंगे आपके टोटल कॉन्टैक्ट जितने आपने शेयर किए थे, सेव किए थे, सारे के सारे आपके phone में ऑटोमेटिक उसी नाम से सेव हो जाएंगे।